हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं साक्षियों की परीक्षा के लिए कमीशन जारी करना, अध्याय तेईस के खंड खा में धारा दो सौ चौरासी से दो सौ नब्बे के बारे में। साक्षियों की साक्षियों की परीक्षा के लिए कमीशन जारी करना, अध्याय तेईस, ठीक है, अध्याय तेईस, धारा यानी CrPC धारा दो सौ चौरासी से लेकर दो सौ नब्बे तक, दो सौ चौरासी से दो सौ नब्बे तक। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। देखिए, साक्षियों का परीक्षण सामान्यतः न्यायालय में ही किया जाता है, लेकिन कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां आ जाती हैं या ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं कि साक्षी न्यायालय में उपस्थित नहीं हो सकते हैं या नहीं हो पाते हैं, जबकि उनका साक्ष्य का लिया जाना सारभूत होता है, बहुत ही आवश्यक होता है, महत्वपूर्ण होता है। ऐसी दशा में साक्षियों के कथन लेखबद्ध करने के लिए कमीशन जारी जारी किया जाता है या कमीशन जारी करने की व्यवस्था की गई है CrPC में। कमीशन से मतलब है कि कोर्ट के द्वारा कुछ लोगों को नियुक्त किया जाता है और वो एक कमीशन के रूप में वहाँ जाते हैं जहाँ पर साक्षी होता है और साक्ष्य लेकर वहाँ से आते हैं। तो ये आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि वे परिस्थितियाँ कमीशन जारी किया जा सकता है, मतलब उन परिस्थितियों के बारे में जिसमें कमीशन जारी किया जा सकता है। पहला, वे परिस्थितियाँ वे परिस्थितियाँ जिनमें कमीशन जारी किया जा सकता है। ठीक। नंबर दो, दूसरी कौन सी परिस्थितियाँ हैं, वो कौन सा टॉपिक है, कमीशन का व्यय, कमीशन का का व्यय यानी कि खर्च। तीसरा है कमीशन किसको जारी किया जाएगा, कमीशन किसको जारी किया जाएगा, जारी किया जाएगा। चौथा टॉपिक रहेगा कमीशन का निष्पादन, कमीशन किसको जारी किया जाएगा, उसकी धारा दो सौ पिचासी है। और कमीशन का निष्पादन, कमीशन का निष्पादन इसकी धारा है धारा दो सौ छियासी। पांचवा, पक्षकारों द्वारा साक्षियों से परीक्षा, पक्षकारों द्वारा साक्षियों से परीक्षा। और नंबर अगला लास्ट आएगा छः, छः यहाँ देख लें, नंबर छः लास्ट, कमीशन का लौटाया जाना, कमीशन का, कमीशन का लौटाया, लौटाया जाना, धारा, धारा दो सौ अठासी, दो सौ अठासी, अठासी। अब देखिए पहला टॉपिक, वे परिस्थितियाँ जिनमें कमीशन जारी किया जा सकता है। वे परिस्थितियाँ जिसमें कमीशन जारी किया जा सकता है, जहाँ किसी जांच, विचारण या अन्य कार्रवाई के अनुक्रम में न्यायालय या मजिस्ट्रेट को यह प्रतीत हो या महसूस हो या लगे कि न्यायालय के उद्देश्य के लिए, न्यायालय के उद्देश्य के लिए किसी साक्षी की परीक्षा किया जाना आवश्यक है, लेकिन ऐसे साक्षी के न्यायालय में उपस्थित होने में, उपस्थित होने में विलंब होने की संभावना है, विलंब होने की, विलंब होने की संभावना है, मतलब देर हो जाएगी। दूसरा है, दूसरा है अत्यधिक खर्च होने की संभावना है, अत्यधिक खर्च हो सकता है, ठीक है, अत्यधिक खर्च होने की संभावना है। तीसरा है असुविधा होने की संभावना है, तीसरा है असुविधा होने की, असुविधा होने की संभावना है। मतलब तीन बातें, विलंब यानी कि देर होने की संभावना है, अत्यधिक खर्च की, बहुत ज़्यादा खर्च होने की संभावना है, तीसरा असुविधा होने की संभावना है। वहाँ पर न्यायालय या मजिस्ट्रेट मामले की परिस्थितियों के अनुसार अनुरूप ऐसे साक्षी को न्यायालय में उपस्थिति से अभिमुक्त दे सकेगा, अभिमुक्ति दे सकेगा, या ऐसे साक्षी का एवं ऐसे साक्षी का यानी एवं ऐसे साक्षी का साक्ष्य लेने एवं उसकी परीक्षा किए जाने के लिए कमीशन जारी कर सकेगा। कमीशन समझ रहे हैं ना, कमीशन का मतलब होता है कि न्यायालय के द्वारा कुछ लोगों को नियुक्त करके और साक्षी के पास भेज देना उसकी परीक्षा के लिए।
न्यायालय के न्यायालय के द्वारा। वो लोग जाते हैं साक्षी के पास पास उसकी परीक्षा लेते हैं, साक्ष्य लेते हैं और फिर वापस लौट आते हैं। अब अगला टॉपिक देखिए, कमीशन का व्यय। अच्छा, अभी इसी में समझिए, अभी परिस्थितियों में और समझिए, व्यय बाद में बताते हैं। अच्छा, इसमें एक बात और है, कमीशन जारी किए जाना किए जाना न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है। ये न्यायालय के विवेक का कार्य है। न्यायालय कब कमीशन जारी करेगा, कब नहीं करेगा, परिस्थितियाँ हैं या नहीं हैं। न्यायालय इस मामले में परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए कमीशन जारी करने का आदेश पारित करेगा। ये बात ओम प्रकाश ओम प्रकाश बनाम राज, ओम प्रकाश के मामले में जो उन्नीस सौ चौंसठ का है, ये कही गई थी। ओम प्रकाश के मामले में, ओम प्रकाश के मामले में ये बात आई थी कि जो मैंने अभी बताई कि न्यायालय का विवेक है और न्यायालय मामले की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए कमीशन जारी करने का आदेश पारित कर सकता है। अगला एक केस देखिए, महाराष्ट्र राज्य बनाम प्रफुल्ल कुमार देसाई। महाराष्ट्र राज्य, महाराष्ट्र राज्य, ठीक है, महाराष्ट्र राज्य वर्सेस प्रफुल्ल, प्रफुल्ल कुमार देसाई, कुमार देसाई, ये ये केस है। इसमें ये कहा गया है, सन चौंसठ का, सन 2003 का केस है, नया केस है। 2003 केस में कहा गया, न्यायालय ने कहा कि अमेरिका जैसे सुदूर, मतलब अमेरिका बहुत दूर है, तो अमेरिका देश से साक्ष्य प्राप्त करने में समानता तौर पर विलंब और असुविधा होगी, भाई देरी भी होगी, असुविधा भी होगी। तो ऐसे मामलों में साक्ष्य अभिलिखित करने के लिए कमीशन जारी किया जा सकता है, किया जाता है, किया जाता है। जो साक्ष्य वही अभिलिखित करता है वहीं पर अभिलिखित करेगा, करता है और आ, करता है और जहाँ साक्षी रह रहा है, जहाँ साक्षी रह रहा है वहाँ साक्ष्य अभिलिखित करेगा। इसीलिए जहाँ साक्षी की उपस्थिति विलंब, व्यय और असुविधा के बिना नहीं प्राप्त की जा सकती, वहाँ न्यायालय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ये इस केस में आई ये बात प्रफुल्ल कुमार देसाई कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए साक्ष्य दर्ज करने हेतु कमीशन जारी किया जा सकता है। इस केस में न्यायालय ने कहा जैसे अमेरिका जैसे बहुत दूर हमें कोई साक्ष्य लेना हो तो उसमें तीन बातें आ सकती हैं कि विलंब भी होगा, व्यय भी होगा, असुविधा भी होगी। तो इन इन तीन कारण की वजह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भी साक्ष्य दर्ज करने के लिए कमीशन जारी किया जा सकता है। एक केस और है, गुलाब राय बामन राव, गुलाब राय बामन राव बनाम S D S D R J, Raje लिखा हुआ है।
गुलाब राय, गुलाब राय बामन राव, जगह नहीं, गुलाब राय बामन राव का मामला, ठीक, का मामला जो है ये सन उन्नीस सौ बहत्तर का है, उन्नीस सौ बहत्तर का मामला ये। अच्छा, इस मामले में क्या कहा गया देखिए कि जहाँ व्यय के उद्देश्य, जहाँ पर न्याय के उद्देश्य, न्याय के उद्देश्य के लिए भारत के राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, किसी राज्य के राज्यपाल या किसी संघ राज्य के प्रशासक उपराज्यपाल की साक्षी के रूप में परीक्षा की जानी आवश्यक हो, वहाँ ऐसे साक्षियों की परीक्षा के लिए कमीशन, कमीशन जारी किया जाएगा। अर्थात राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति एवं राज्यपालों को न्यायालय में उपस्थित होने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, लेकिन मंत्री लोगों को, यानी मंत्री लोगों पर ये बात लागू नहीं होती, ये नियम लागू नहीं होता। मंत्रियों को न्यायालय में बुलाया जा सकता है, लेकिन ये चार लोगों को मैंने बताया उन्हें न्यायालय में नहीं बुलाया जा सकता, इनके लिए कमीशन जारी किया जा सकता है साक्ष्य के लिए। अब देखिए कमीशन का व्यय, ठीक, कमीशन का व्यय, कमीशन का जो व्यय है न्यायालय अभियोजन पक्ष को निप-, जो आप बातें बताऊंगा मैं, उन व्ययों को वहन करने का आदेश दे सकेगा। अभियोजन पक्ष को, ठीक, अभियोजन पक्ष को खर्च के लिए आदेश दे सकेगा, मतलब उसका पैसा जो व्यय हुआ है देने के लिए, आदेश दे सकेगा। नंबर एक, अधिवक्ता की फीस एवं अभियुक्त के व्यय, जो भी व्यय हैं अभियुक्त के और जो अधिवक्ता की फीस है वो व्यय देना होगा अभियोजन पक्ष को। अगला टॉपिक है कमीशन किसको जारी किया जाएगा। धारा दो सौ पिचासी, यदि साक्षी ऐसे राज्य क्षेत्र के अंदर हो जिस पर इस संहिता का विस्तार है तो कमीशन यथास्थिति उस महानगर मजिस्ट्रेट या सीजीएम यानी कि मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को निर्दिष्ट किया जाएगा जिसकी स्थानीय अधिकारिता के अंदर ऐसा साक्षी मिले, मतलब सीजीएम को दिया जाएगा या जो महानगर मजिस्ट्रेट है उसे। यदि साक्षी भारत के किसी राज्य क्षेत्र में हो जिस पर इस संहिता का मतलब दंड प्रक्रिया संहिता का विस्तार विस्तार नहीं है, तो कमीशन ऐसे न्यायालय या अधिकारी को निर्दिष्ट किया जाएगा जैसे केंद्र सरकार है, जैसा केंद्र सरकार अधिसूचना द्वारा इसे व्यवस्था करे, निर्दिष्ट करे। केंद्र सरकार जैसा चाहे वैसा करेगी। यदि साक्षी भारत के बाहर के देश में, ये तीसरी बात यह है, यदि साक्षी भारत के बाहर किसी देश में हो और ऐसे देश या स्थान की सरकार से केंद्रीय सरकार ने आपराधिक मामलों के संबंध में साक्षियों का साक्ष्य लेने का जो अनुबंध कर रखा हो, तो कमीशन ऐसे प्रारूप में जारी किया जाएगा और ऐसे न्यायालय या अधिकारी को निर्दिष्ट होगा और भेजा जाएगा जैसा केंद्र सरकार तय करे या निश्चित करे, अनुबंध करे या अधिसूचित करे। यह तीन बातें, यानी कि उसके अधिकार क्षेत्र में जो मजिस्ट्रेट सीजेएम होता है या नगर या महानगर मजिस्ट्रेट उसके क्षेत्र अधिकार में, या वो जो भारत के ऐसे राज्य क्षेत्र में जहाँ पर ये अधिनियम संहिता लागू नहीं होती तो केंद्र सरकार जैसी व्यवस्था करे, या वो भारत के बाहर किसी अन्य देश में, तो अन्य देश में अन्य देश में अगर होता है तो जो केंद्र सरकार है जैसी उस देश से समझौते होते हैं उस समझौते के अनुसार कमीशन जारी करेगा और केंद्र सरकार जैसी अधिसूचना करेगा उसके अनुसार ये कमीशन जारी किया जाएगा। धारा दो सौ पिचासी में ऐसा प्रावधान है। कमीशन का निष्पादन, कमीशन का निष्पादन धारा दो सौ छियासी। कमीशन का जो निष्पादन है, जब किसी मजिस्ट्रेट को कमीशन प्राप्त हो, वह मजिस्ट्रेट उस साक्षी को अपने समक्ष उपस्थित होने के लिए समन जारी करेगा और उस स्थान को जाएगा जहां वह साक्षी हो, एवं उस रीति से साक्ष्य लिखेगा और उस प्रयोजन के लिए उन्हीं शक्तियों का प्रयोग कर सकेगा जो इस संहिता के अधीन वारंट मामलों के विचार के लिए निर्दिष्ट हैं या जो फिक्स है। तो कमीशन का निष्पादन इस तरीके से किया जाएगा। अब है पक्षकारों द्वारा साक्ष्यों की परीक्षा। पक्षकारों द्वारा साक्ष्यों की जो परीक्षा है वो धारा दो सौ सतासी में है। धारा दो सौ सतासी, दो सौ सतासी में साक्ष्यों की परीक्षा के लिए सामान्यतः न्यायालय द्वारा कमीशन को परिप्रश्न करने के लिए प्रक्रिया का अनुसरण किया जाता है।
ऐसी साक्षियों की परीक्षा और प्रतिपरीक्षा यानी क्रॉस एग्जामिनेशन एवं पुनः परीक्षा स्वयं पक्षकार द्वारा अथवा उसके अधिवक्ता द्वारा न्यायालय अथवा मजिस्ट्रेट के समक्ष उपस्थित होकर की जा सकेगी। धारा दो सतासी में कहा गया है। मतलब ऐसे साक्ष्यों की परीक्षा प्रतिपरीक्षा या पुनः परीक्षा एवं स्वयं पक्षकार द्वारा अथवा उसके अधिवक्ता द्वारा न्यायालय अथवा मजिस्ट्रेट के समक्ष उपस्थित होकर की जा सकेगी। अब छठा है कमीशन लौटाना, लौटाया जाना, धारा दो सौ अट्ठासी। कमीशन का जो निष्पादन कर दिए जाने के पश्चात जब निष्पादन हो जाता है, यानी कमीशन जिस काम के लिए जारी हुआ वो काम हो जाता है, निष्पादन हो जाता है, कर दिए जाने के पश्चात वह साक्षियों के समक्ष साक्ष्य सहित उस न्यायालय अथवा मजिस्ट्रेट के मजिस्ट्रेट को लौटा दिया जाएगा जिसे जिसने उसे जारी किया है। वो कमीशन जिसने जारी किया है, जिस न्यायालय ने, उस न्यायालय को उस साक्ष्य के सहित लौटा दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की साक्ष्यों की परीक्षा के लिए कमीशन जारी करना। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ, तब तक के लिए बाय।